AVINASH INSTITUTE OF EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Avinash Mishra. वायुमंडल का ये तीसरा वीडियो है और आज के इस वीडियो में हम लोग वायुमंडल की जो परतें हैं उसके बारे में गहराई से अध्ययन करेंगे। अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप प्लेलिस्ट में जाके विश्व का भूगोल का सभी वीडियो एक साथ देख सकते हैं। तो आइए समझते हैं वायुमंडल की परतों के बारे में। वायुमंडल को उसके तापमान एवं घनत्व के आधार पर पांच परतों में बांटा गया है। वायुमंडल को उसके परतों को किस आधार पर बांटा गया है तो याद रखना, तापमान और घनत्व के आधार पर वायुमंडल को अलग-अलग पांच परतों में या अलग-अलग पांच मंडलों में बांटा गया है। तो आइए एक-एक परत के बारे में गहराई से अध्ययन करते हैं। जो सबसे पहली परत है उसे हम लोग क्षोभमंडल कहते हैं, जिसे अंग्रेजी में ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है। तो आइए इस परत के बारे में अच्छे से समझते हैं। यह वायुमंडल की सबसे निचली परत है। तो ये जो क्षोभमंडल है वायुमंडल की सबसे निचली परत है। इसकी जो औसत ऊंचाई है जो है सतह से तेरह किलोमीटर है। कभी-कभी परीक्षा में पूछा जाता है तो याद रखना क्षोभमंडल की जो औसत ऊंचाई है वो कितनी है, तेरह किलोमीटर। क्लियर हुआ? आगे समझो। इसकी ऊंचाई जो है ध्रुवों के निकट आठ किलोमीटर तथा विषुवत वृत्त पर अठारह किलोमीटर होती है। तो जो क्षोभमंडल है इसकी जो ऊंचाई है वो विषुवत रेखा के पास अधिक होती है और ध्रुवों के पास कम होती है। तो ध्रुवों के पास कितनी होती है, आठ किलोमीटर तक होती है, और विषुवत रेखा के पास कितनी होती है, अठारह किलोमीटर होती है। तो याद रखना। और क्षोभमंडल की औसत ऊंचाई कितनी है, औसत ऊंचाई जो है तेरह किलोमीटर है। ठीक है, आगे समझो। अब इस परत में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर तापमान जो है एक डिग्री सेल्सियस कम होता जाता है। क्षोभमंडल में जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जाओगे हर एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर तापमान जो है एक डिग्री सेल्सियस कम हो जाता है। याद रखना, परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर कितना तापमान कम हो जाता है, एक डिग्री सेल्सियस कम हो जाता है। समझ में आ गया? आगे समझो। इसे ताप की सामान्य ह्रास दर कहते हैं। याद रखना, जो क्षोभमंडल है जब ऊंचाई बढ़ने के साथ एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई बढ़ने पे क्या होता है, एक डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, इसे ताप की सामान्य ह्रास दर कहते हैं। ठीक है, आगे समझो। समस्त मौसमी घटनाएं इसी मंडल में घटित होती है। याद रखना, क्षोभमंडल में समस्त यानी कि सभी मौसमी घटनाएं जो हैं होती रहती हैं। कौन कौन सी मौसमी घटनाएं? जैसे कि आंधी, तूफान, कोहरा, बारिश, बादल का गरजना, बिजली का चमकना, ये जितनी भी वायुमंडलीय घटनाएं हैं वो क्षोभमंडल में ही घटित होती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे समझो, इस मंडल को संवहन मंडल भी कहते हैं क्योंकि संवहन धाराएं इसी मंडल तक सीमित है। तो याद रखना, क्षोभमंडल को संवहन मंडल कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि तेज गति से चलने वाली जो हवाएं होती हैं इसी मंडल में पाई जाती हैं, इसीलिए इस मंडल को संवहन मंडल भी कहा जाता है, ठीक है। आगे समझो, जलवाष्प एवं धूल कणों का अधिकांश भाग इसी में मिलता है। तो अगर हम बात करें जलवाष्प और धूल कणों की, तो सबसे ज्यादा घनत्व तो कहाँ पे पाया जाता है? तो क्षोभमंडल में पाया जाता है। यानी कि क्षोभमंडल में जलवाष्प और धूल कणों की जो मात्रा होती है वो सबसे अधिक पाई जाती है। समझा? आगे समझो, आकाश का रंग नीला जो है धूल कणों के कारण ही दिखाई देता है। कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि आकाश का रंग नीला किस कारण दिखाई देता है, तो याद रखना धूल कणों के कारण ही जो है आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, ठीक है। तो ये था क्षोभमंडल। अब आइए हम इसके दूसरी परत के बारे में अध्ययन करते हैं। जो वायुमंडल की दूसरी परत है उसका नाम है समताप मंडल। क्या नाम है? समताप मंडल, जिसे अंग्रेजी में स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं। इस मंडल को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? स्ट्रेटोस्फीयर कहा जाता है। आइए इस मंडल के बारे में अच्छे से समझते हैं। यह परत 50 किलोमीटर तक फैला हुआ है। क्षोभ मंडल के ऊपर जाओगे तो आपको कौन सा परत मिलेगा? समताप मंडल। ये धरातल से इसकी ऊंचाई कितनी है? 50 किलोमीटर तक फैला हुआ है, याद रखना। क्षोभ मंडल और समताप मंडल को अलग करने वाले भाग को क्षोभ सीमा कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। क्षोभ मंडल को और समताप मंडल को अलग करने वाले भाग को क्या कहते हैं? तो क्षोभ मंडल और समताप मंडल को अलग करने वाले भाग को क्षोभ सीमा कहते हैं। क्षोभ सीमा क्या करता है? क्षोभ मंडल और समताप मंडल को अलग करता है, एक सीमा बनाता है। समझ में आ गए? आगे समझो, इस मंडल के निचले भाग में 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए इसे समताप मंडल कहते हैं। इसे समताप मंडल क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पे सम का मतलब होता है समान, ताप का मतलब होता है तापमान। इस मंडल का जो तापमान है वो समान होता है, कम ज्यादा नहीं होता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? इसे समताप मंडल कहा जाता है। इस मंडल के निचले भाग में हवाई जहाज के उड़ान के लिए आदर्श दशाएं हैं। तो हवाई जहाज किस मंडल या किस परत में उड़ती है? तो याद रखना समताप मंडल में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो तापमान रहता है वो सामान्य रहता है, जिसके कारण जो हवाई जहाज है इसी मंडल में उड़ाई जाती हैं। समझ में आ गया? आगे समझो, इस मंडल में ओजोन परत पाई जाती है, बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखना, समताप मंडल में ही ओजोन परत पाई जाती है। ओजोन परत क्या होता है इसका मैं अलग से वीडियो बन-, बनाऊंगा और आपको अच्छे से समझाऊंगा, क्योंकि ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। समझ में आ गया? तो याद रखना, ओजोन परत किस मंडल में पाया जाता है, तो समताप मंडल में पाया जाता है। ओजोन परत क्या करता है, जो सूर्य से किरणें आती हैं, जो सूर्य से किरणें पृथ्वी तक आती हैं, उसमें जो पैराबैंगनी किरणें होती है वो ओजोन परत उसे क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। सूर्य से जो हानिकारक पैराबैंगनी किरणें होती है ओजोन परत उसे अवशोषित कर लेता है, जिसके कारण पृथ्वी पर जो हानिकारक किरणें हैं वो पहुंच नहीं पाती हैं। इसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, आपको समझा दूंगा। तो ये दो परत हो गए, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसके आगे के परत के बारे में मैं आपको बताता हूं। वायुमंडल की जो तीसरी परत है उसे मध्यमंडल कहते हैं और इसे अंग्रेजी में मेसोस्फीयर कहा जाता है। अब आइए इसके बारे में अच्छे से समझते हैं। 50 किलोमीटर से लेकर 80 किलोमीटर की ऊंचाई वाले वायुमंडलीय भाग को क्या कहते हैं, मध्यमंडल कहते हैं। याद रखना, 50 किलोमीटर से लेकर 80 किलोमीटर की ऊंचाई वाले वायुमंडलीय भाग को क्या कहते हैं, मध्यमंडल कहते हैं। इस मंडल में ऊंचाई बढ़ने पर तापमान घटता है। मध्यमंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान क्या होता है, घटता है। समझ में आ गया? और 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो तापमान है वो माइनस सौ डिग्री सेल्सियस हो जाता है। परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, याद रखना। 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो है तापमान कितना घट जाता है, माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, यानी कि माइनस सौ डिग्री सेल्सियस हो जाता है। ठीक है, आगे समझो। यह वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है। तो ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है और पूछा जा सकता है, तो याद रखना वायुमंडल की जो सबसे ठंडी परत है वो कौन सी है, तो याद रखना वायुमंडल की जो सबसे ठंडी परत है वो मध्यमंडल यानी कि मेसोस्फीयर है। समझा? आगे समझते हैं। उल्कापिंड इसी परत में प्रवेश करने पर जलकर नष्ट हो जाते हैं। कभी-कभी आपने रात के समय में आसमान में देखा रहेगा तो आपको उल्कापिंड दिखाई देता होगा जलते हुए। तो उल्कापिंड जो है इसी परत में आने के बाद, घर्षण होने के बाद क्या होता है, जलकर नष्ट हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है, याद रखना। वायुमंडल की जो चौथी परत है उसे आयनमंडल कहते हैं। वायुमंडल की जो चौथी परत है उसे क्या कहा जाता है, आयनमंडल कहा जाता है। उसे अंग्रेजी में आयनोस्फीयर कहते हैं। इसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं, आयनोस्फीयर कहते हैं। आइए इसके बारे में समझते हैं।
80 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर की ऊंचाई वाले वायुमंडलीय भाग को आयनमंडल कहते हैं। ये जो 80 किलोमीटर है, 400 किलोमीटर अलग-अलग किताबों में अलग-अलग नंबर लिखा है, तो कंफ्यूज मत होना। किसी में 650 भी आपको दिखाई देगा तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। एनसीईआरटी जो बुक है उसमें यही बताया गया है, यानी कि 80 किलोमीटर से लेके 400 किलोमीटर की ऊंचाई वाले वायुमंडलीय भाग को क्या कहते हैं? आयनमंडल कहते हैं। जितने भी रेडियो तरंगे हैं वह इसी परत में परावर्तित होकर पृथ्वी पर लौटते हैं। पृथ्वी पर जितने भी संचार माध्यम हो, चाहे वो टीवी हो, मोबाइल के टावर हो, दूरदर्शन हो, रेडियो हो, समझ में आ गया? तो जितने भी रेडियो तरंगे होती हैं वो इसी मंडल से क्या होती हैं, परावर्तित होकर पृथ्वी पर लौटती हैं। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, ठीक है। समझो फिर से, जितने भी रेडियो तरंगे हैं वह इसी परत में परावर्तित होकर पृथ्वी पर लौटती हैं। संचार उपग्रह यानी कि सैटेलाइट इसी मंडल में स्थित होती है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो संचार उपग्रह है यानी कि सैटेलाइट है वो किस परत में स्थित होती है, तो याद रखना आयनमंडल में स्थित होती है। और जो रेडियो तरंगे होती हैं वो इसी मंडल से परावर्तित होकर पृथ्वी पर लौटती हैं। समझा? अब आगे समझो, इस परत को कई उपपरत या कई उपमंडलों में बांटा गया है, जैसे कि D layer, E layer, F layer तथा जी लेयर में बांटा गया है। समझ में आ गया? अब आइए इसके अंतिम और आखिरी परत के बारे में समझते हैं। तो वायुमंडल की जो पांचवी परत है उसे क्या कहते हैं? बाह्यमंडल। ये जो है वायुमंडल की सबसे आखिरी या अंतिम परत है। इसे अंग्रेजी में एग्जोस्फीयर कहते हैं। अंग्रेजी में क्या कहते हैं? एग्जोस्फीयर कहते हैं। 640 किलोमीटर के ऊपर के भाग को बाह्यमंडल कहते हैं। अगर आप ऊंचाई पृथ्वी के धरातल से ऊपर जाओगे, 640 किलोमीटर के ऊपर वाले भाग को क्या कहा जाता है? बाह्यमंडल कहा जाता है। समझ में आ गए? इस परत की कोई सीमा निर्धारित नहीं है। उसके बाद क्या आ जाता है? उसके बाद आसमान आ जाता है। समझ में आ गए? इसलिए इस परत की कोई सीमा निर्धारित नहीं है। इस मंडल में जो है सबसे ज्यादा क्या देखने को मिलता है? हाइड्रोजन और हीलियम गैसों की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस मंडल में या किस परत में हाइड्रोजन और हीलियम गैसों की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है, तो याद रखना बाह्यमंडल। बाह्यमंडल में जो है हाइड्रोजन और हीलियम गैसों की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।